हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 9 naitik siksha part number 8 की एक्सप्लेनेशन। पाठ का नाम है दिव्य चेतना पुरुष रामकृष्ण परमहंस। ये वही व्यक्ति हैं जो कि आप इनको नहीं जानते, लेकिन आप जो है स्वामी विवेकानंद को जरूर जानते होंगे और उन्हीं के गुरु है ये रामकृष्ण परमहंस। एक अजीब ही कहानी है इनकी भी, जिन्होंने अलग-अलग धर्मों को फॉलो करा और उसके बारे में, उसके बाद इन्होंने बहुत सारे धर्मों के बारे में जाना पहचाना, क्या खामियां हैं, क्या है, कौन सा बढ़िया घटिया, ऐसी बहुत सारी चीज़ें इनको पता लगी और अंत में ये जो है लोगों को इंस्पायर करने लगे। तो ये ऐसी जोशीली कहानी है, ये भी मज़ा आएगा आपको कहानी में। बोरिंग भरी, बोरिंग सी कहानी नहीं है, ठीक ठाक कहानी है, ज़्यादा मनोरंजक भी नहीं है, कहीं तुम समझोगे बहुत मज़ा आएगा, ठीक ठाक कहानी है। चलो ठीक है, शुरू करते हैं। बड़ा सा चैप्टर थोड़ा और कहानी थोड़ी डिटेल में दे रखी है हमको। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको class 9 naitik siksha किसी भी चैप्टर के explanation, question answer, important question की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहां से देख सकते हो। और अगर आपको जो है ये सारी चीज़ें लिखी हुई चाहिए तो एक वेबसाइट है C C L chapter dot com, Google पे जाके सर्च कर लेना और ये वेबसाइट पे आपको इस कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन लिखा हुआ मिल जाएगा। अब शुरू करते हैं चैप्टर को। आधुनिक युग में भारत की सुप्त चेतना को अपने अलौकिक स्पर्श से स्पंदित कर कालजयी संस्कृति को पुनः स्थापित करने वाले प्रतिभावान व्यक्तियों में रामकृष्ण परमहंस का नाम अग्रण्य है। यानी कि ये कह रहे हैं कि एक वो टाइम आया था भारत के अंदर जब भारत के लोगों की संस्कृति, भारत के लोगों की जो परंपरा थी वो विलुप्त होने के कगार पे थी, मतलब गायब नहीं हुई थी लेकिन कम होती जा रही थी धीरे धीरे। तो उस समय इन्होंने लोगों को जो है अपनी संस्कृति को जो है जागृत करा, पुनः स्थापित किया और लोगों को समझाया सिखाया, बहुत सारा जो है इन्होंने संघर्ष करा उस चीज़ के लिए। और इसी के बारे में कहानी है। विभिन्न मतों, मत होते हैं विचार, तो अलग-अलग विचारों और वादों के झंझावतों से आक्रांत मानवता को जिस सद्भाव और समरसता की आवश्यकता है वे उसके मूर्तिमान रूप हैं। यानी कि लोगों को जो है ना अलग-अलग धर्मों के लोग लुभा रहे थे। अंग्रेज चाह रहे थे कि हम भारत वाले लोगों को अपने फेवर में कर लें, मतलब ईसाई बना लें। मुसलमान चाह रहे थे हम उसके फेवर में चले जाएं। वैसे भारत में जो है ना मुगलों का जो शासनकाल आया उस टाइम से बहुत प्रचलित हुआ, लेकिन जो मेन जो असर देखने को मिला वो ईसाई धर्म से देखने को मिला, क्योंकि वो राजपाट चला रहे थे, वो पूरा कंट्रोल कर रहे थे और अब लोगों को कन्वर्जन चल रहा था, बहुत इधर उधर धर्मों में अदल बदल चल रही थी। रामकृष्ण का जन्म हुआ था 17 फरवरी 1836 को पश्चिम बंगाल के हुगली जिले के कारा, कारा, कामारपुर नामक गांव में। ठीक है, अब ये जो है ना ये लाइन याद रखनी है, काम की लाइन है। ठीक है, मतलब एग्जाम में पूछ लेते हैं। उनका असली नाम गदाधर था। अब तुम बोलोगे भैया नाम तो हम रामकृष्ण सुन रहे हैं, नाम पहले रख रखा था गदाधर, ऐसे ही हुआ, नाम बदलते रहते हैं।
उनका असली नाम था गदाधर, उनकी माता का नाम था चंद्रमणि और पिता का नाम था खुदीराम चट्टोपाध्याय। संन्यास लेने के बाद गदाधर का नाम रामकृष्ण पड़ा। यानी कि पहले जो था ना, जैसे नॉर्मल ज़िंदगी थी, ज़्यादातर लोगों ने, ज़्यादातर जो महान लोग हुए हैं भारत के इतिहास में, उनमें से ज़्यादातर ने अपना नाम बदल लिया था जैसे उन्होंने संन्यास लिया। यानी कि बचपन का नाम कुछ और था और बड़े होने के बाद या फिर संन्यास लेने के बाद उन्होंने अपना नाम कुछ और रख लिया था। वैसे इन, इन्होंने भी अपना नाम गदाधर से बदलकर रामकृष्ण रख लिया। परिवार के धार्मिक वातावरण का उनके बाल मन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। यानी कि बचपन में जो सीखा समझा वो परिवार से ही सीखा समझा। बचपन में वे हंसमुख और नटखट थे, बहुत शरारती थे। उनमें नारी सुलभ माधुर्य और भावुकता थी, यानी कि बहुत ही मतलब ऐसे मनोरंजन के साथ खुशी पूर्वक खेला करते थे, जो अंतिम समय तक बनी रही। यानी कि वो जो नेचर था ना उनका, वो खुश मिजाज नेचर, वो अंतिम समय तक उनका बना रहा। उनका कंठ स्वर बहुत मधुर था, उनके जो गले से जो आवाज़ निकलती थी, जो गीत संगीत निकलते थे, वो बहुत ही खूबसूरत थे। वे श्री कृष्ण की के गाय चराने के गीत बड़ी मधुरता के साथ गाते थे। संगीत और काव्य में उनकी विशेष अनुरक्ति थी, उनको बड़ा मजा आता था भाई श्री भगवान श्री कृष्ण के वो गाय वाले गीत गाने, गाय चराने जा रहा है कृष्ण, वैसे वाले। देवी देवताओं के अभिनय में उन्हें इतने आनंद की अनुभूति होती थी कि उनकी अपनी सत्ता का लोप हो जाता था, यानी कि अपना अस्तित्व वो भूल जाते थे और उनको जो है भगवानों की जो है एक्टिंग करने में उसमें ही ज़्यादा मज़ा आता था। एक बार वे शिवरात्रि के अवसर पर शिव की भूमिका अभिनीत कर रहे थे, यानी कि भगवान शिव का जो है ऐसे एक्टिंग कर रहे थे उसकी, शिवरात्रि का टाइम था, अवसर था, ऐसे करते हैं ना, बहुत फंक्शन ऑर्गेनाइज होते हैं उस, उस टाइम पे। तो भावात्रि के भावातिरेक में उनकी आंखों से आंसुओं की अविरल धारा बहने लग गई और वे अचेत होकर भूमि पर गिर पड़े। यानी कि उस समय जो है वो इतने कुछ ज़्यादा ही खुश हो गए होंगे या तो उनके आंखों से आंसू लगातार बहने लगे और वो बेहोश हो गए। दर्शकों ने सोचा शायद गदाधर की मृत्यु हो गई, मर गया वो, पता नहीं क्या हुआ, एकदम से गिर गया नीचे। तो जब रामकृष्ण सात वर्ष के थे, अब ये कहानी का हमें नहीं पता क्या हुआ, आगे बढ़ते चलो। जब रामकृष्ण सात वर्ष के थे तब उनके पिता की मृत्यु हो गई। परिवार को घोर आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, यानी कि पैसे की किल्लत बहुत ज़्यादा थी, गरीबी थी। उस समय समाज में जाति पाति का बोलबाला कुछ ज़्यादा ही था, यानी कि ये ऊंची जाति का है, ये नीची जाति का, हम इसको काम देंगे, इसको नहीं देंगे, ये वो, और ऐसे बहुत चलता था। उनके गांव में एक धनी शूद्र ने उनसे आग्रह करके यह वचन ले लिया कि यज्ञोपवीत के समय वे सबसे पहले उसी का दान स्वीकार करेंगे। अब तुमको लग रहा हो भाई ये क्या बात हुई, मतलब वो जो है ना जैसे ब्राह्मणों को दान देते हैं, ये भी वैसे ही जो है कैटेगरी में आते थे रामकृष्ण भी। तो इसने जो है एक जो शूद्र व्यक्ति था, शूद्र यानी कि उस समय बहुत तुच्छ व्यक्ति जो समझे जाते थे, लेकिन उसके पास पैसा था, तो उसने बोला कि अगर मैं दान स्वीकार करूंगा सबसे पहले मैं आपको दान दूंगा और आपको स्वीकार करना पड़ेगा। उससे वादा ले लिया इस बात के बारे में। लेकिन उस समय ये अच्छा नहीं था। कहीं तुम सोचो कि भैया बढ़िया था, चलो ठीक है, पैसा वाला बंदा है, दान दे रहा है। नहीं, उस समय शूद्र से दान लेना अपमान मानते थे लोग, और ऐसा ही कुछ होता है। देखो अब कहानी में आगे बढ़ते चलते हैं। जब उनके बड़े भाई राम कुमार को इस बात का पता चला तो वे टेंशन में आ गए। उन दिनों किसी ब्राह्मण का शूद्र से दान लेना असंभव सा था, यानी कि वो जो जाति पाती थी ना वो पंगे अड़ा रही थी और कुल मिला के वो दान स्वीकार नहीं कर सकते थे, लेकिन वादा कर दिया। अब देखते हैं क्या होएगा। ऐसा कृत्य उन्हें, कृत्य होता है कार्य, ऐसा जो काम है उन्हें समाज से बहिष्कृत करा सकता था, यानी कि उनको समाज से बाहर निकलवा सकता था। उन्होंने रामकृष्ण को बहुत समझाया, परंतु वे अपने वचन से टलने को तैयार नहीं हुए कि मैंने वचन दिया है कि मैं शूद्र से अपना जो है उसका दान स्वीकार करूंगा, और अपनी प्रतिज्ञा पूरी करते हुए उन्होंने उस धनी शूद्र से पहला दान स्वीकार किया था। मतलब कि जो कि एक बहुत ही कह सकते हो कि समाज के विरुद्ध जाने वाली एक बात हो गई थी ये, और उस समय भी उन्होंने अपने जो वचन था उससे पीछे नहीं हटे। आजीविका की तलाश में उनके बड़े भाई कलकत्ता चले गए। वहां जाकर उन्होंने एक पाठशाला की स्थापना की। अठारह सौ बावन में उन्होंने रामकृष्ण को भी वहीं पे बुला लिया कि भैया तू भी आजा साथ में, हम पढ़ाएंगे सबको मिलके। किंतु रामकृष्ण से ने वहां पढ़ने से इनकार कर दिया कि मैं नहीं आ रहा पढ़ने पढ़ने यहाँ पे। इसी दौरान कलकत्ता की एक संपन्न महिला रासमणि ने माँ काली का एक मंदिर बनवाया था। वहां पुरोहित का कार्य करने के लिए एक ब्राह्मण की आवश्यकता थी। अब देखो वैसे उसके भाई ने बुलाया ना, हम नहीं आ रहे बिल्कुल भी पढ़ने वढ़ने यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एक महिला ने जो है माँ काली का मंदिर बनवाया और वो तो ठहरा भगवानों का भक्त, तो वो क्यों ना आएगा। किंतु कोई भी इस मंदिर का दायित्व अपने ऊपर लेने को तैयार नहीं था। कोई नहीं आ रहा कि यहाँ पे मैं इसका जो है पुजारी बनूंगा या ऐसा कुछ, कोई आने को तैयार नहीं, क्योंकि मंदिर की प्रतिष्ठोत्री एक शूद्रानी थी, यानी कि एक शूद्र ने जो है उस मंदिर की प्रतिष्ठा करवाई थी, मंदिर बनवाया था, जो जिस महिला ने बनवाया था वो शूद्र थी, और उसी के चक्कर में वो जाति पाति वाला चक्कर जो चल रहा था, और उसी के चक्कर में कोई नहीं आया उस मंदिर में। रामकुमार ने यह दायित्व शहर स्वीकार किया और अगले वर्ष बड़े भाई रामकुमार की मृत्यु के पश्चात रामकृष्ण ने मंदिर की पुरोहिती का दायित्व संभाल लिया, यानी कि उन्होंने जो है अब मंदिर को संभाल लिया। वहाँ पे जो भी मैनेजमेंट वगैरह जो करना था, जो पुरोहित का कार्य था वो उन्होंने वहाँ पे संभाला उसके भाई की मृत्यु के पश्चात। अब रामकृष्ण का एकमात्र कार्य है काली माँ की सेवा करना था, क्योंकि मंदिर में पुजारी क्या करता है, सेवा करता है, माता भगवान जिसका भी मंदिर है उसकी, वही हो रहा था। वे सारा दिन माँ के समस्त कार्यों में उनके साथ रहते, माँ काली का परिधान परिवर्तन करते, उसे अर्घ्य चढ़ाते, भोग भी लगाते थे। वे देवी के साथ इस प्रकार घनिष्ठता का व्यवहार करते कि देखने में विस्मयकारी प्रतीत होता है कि ये कैसा ही जो है प्यार हो रखा है माता का। उनका यह परमोन्माद दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा था। उनका जो प्यार था भगवान के लिए, माँ काली के लिए, वो लगातार बढ़ता जा रहा था। लोग उनके इस प्रमोन्माद की निंदा भी करते थे कि लो ये क्या कर रहा है, ये पागल हो गया, ये वो, ऐसे बुराइयां चलती रहती थी। जब यह समाचार उनकी माँ के पास पहुंचा, असली वाली माँ के पास, तो उन्होंने रामकृष्ण का विवाह करने की इच्छा प्रकट की कि इसकी शादी करा देते हैं, फिर क्या ही कर लेगा ये। उनका मानना था कि ऐसा करने से उनका मन सांसारिक कार्यों की ओर मुड़ जाएगा, जो कि पहले तो कहीं और ही मुड़ा पड़ा है। विवाह के पश्चात वे फिर मंदिर में आ गए। विवाह तो हो गया, विवाह करवा दिया, उसके बाद वो वापिस मंदिर में आ गए। मंदिर में प्रवेश करते वही उनका वह भक्ति में उन्माद पहले से भी अधिक वेग से प्रकट हुआ। पहले जो भक्ति भावना जो थी उनके अंदर, जो पहले थी ना विवाह से पहले, अब वो और ज़्यादा बढ़ चुकी थी, जो कि माँ ने सोचा था अब तो ये छुटकारा मिल जाएगा उधर से और अपना रखेंगे, अपना घर पे रहेगा और ठीक है, परिवार से जो है लगाव बढ़ेगा, लेकिन ऐसा कुछ ना हो पाया। उनका मानसिक संतुलन छिन्न भिन्न सा हो गया। उनके नेत्रों के पलक गिरने बंद हो गए, यानी कि वो झपकते हैं ना पलक, वो बंद हो गए, ऐसे हो गए मतलब जैसे रोबोट बन गया वो। वे एक टक काली माँ को निहारते रहते और प्रार्थना करते। दो वर्ष तक उनकी यही स्थिति बनी रही। तो आप भी मतलब डर गए होगे, भाई ये चल क्या रहा है, इतना अखंड श्रद्धा भावना कहीं नहीं देखने को मिलती, यहाँ देखने को मिल रही थी। एक दिन दक्षिणेश्वर में भैरवी नाम की एक सन्यासिनी आई। एक सन्यासिनी थी जिसका नाम था भैरवी। अब रामकृष्ण को देखते ही उसके नेत्रों से आंसू बहने लग गए, वो रोने लग गई। उसने कहा, वत्स, ना मालूम कितने दिनों से मैं तुम्हें तलाश रही हूँ। काली के भक्त रामकृष्ण और भैरवी के मध्य उसी समय माता पुत्र का संबंध स्थापित हो गया कि जो है ना रामकृष्ण ने उसको अपनी माँ मान लिया और वो संबंध बन गया। अब अब रामकृष्ण ने उन्हें अपनी आध्यात्मिक माता और शिक्षिका के रूप में स्वीकार किया। असली माता तो माता ही थी वो तो, लेकिन लेकिन जो भैरवी थी उसको उन्होंने माना आध्यात्मिक माता, यानी कि जो आध्यात्मिक का ज्ञान उनको देगी। भैरवी ने रामकृष्ण को आध्यात्मिक साधना के सभी मार्ग, यहाँ तक कि तांत्रिक साधना भी सिखा दी, यानी कि वो जो मंत्र संतर सारा कुछ मतलब फुल टू फुल एक्सपर्ट बना दिया इनको। अब आप सोच रहे हो मतलब ये कहानी किस बारे में चल रही है, है ना? तो ये जो कहानी है ना, ये काफ़ी ट्विस्ट लेने वाली है। अभी अभी तक तुमको समझ आ रहा भाई एक बंदा है, अभी तक देखो मैं ऐसे बुरा नहीं बताना चाह रहा, लेकिन आप समझो एक व्यक्ति है जो भगवान, जो माँ काली के बहुत अखंड भगत हो चुके हैं वो, और उससे, उस मार्ग से, उस लेवल से वो कहाँ जाते हैं, आप देखते जाना कहानी में। भैरवी के प्रभाव से ही वे ईश्वर को मोह के रूप में जो है पूजने लग गए। अब ये मोह क्या कुछ मिस एरर है सारे टाइपिंग में, किंतु उनके आध्यात्मिक ज्ञान की यात्रा अभी पूरी नहीं हुई थी। उनको जो ज्ञान चाहिए था ना, वास्तविक ज्ञान, वो अभी तक पूरा नहीं हुआ था। अठारह में एक वेदांतिक पंडित और साधक तोतापुरी ने उनको वेदांत की शिक्षा दे दी। उसकी समझ में आया कि साकार और निराकार एक ही सत्ता है, यानी कि कुछ भगवान है जो आकार में दिखते हैं, कुछ की मूर्तियां हैं, कुछ बिना ऐसे दिल से मान रहे हैं, तो ऐसे जो है ना सारे एक ही चीज़ है सबके सब।
यह वैसे ही एक है जैसे दूध और उसकी धवलता, यानी कि दूध और उसकी जो सफ़ेदी है, सफ़ेद कलर होता है वैसा, कि सफ़ेद कलर दूध से अलग नहीं होता। तो हीरा और उसकी चमक, सांप और उसका वक्रता, वैसा ही है साकार और निराकार रूप। यानी कि तुम आकार मानो भगवान का या ना मानो, लेकिन भगवान को तो तुम मान ही रहे हो। एक के बिना दूसरे का विचार ही असंभव है। माँ और ब्रह्मा दोनों एक ही हैं। अब इनको ये चीज़ पता लग चुकी थी। मंदिर में सभी पंथ संप्रदायों के लोग आकर ठहरते थे। मतलब क्योंकि देखो, एक तो शूद्र ने बनवाया था, कोई जाति पाति वाला सिस्टम होगा नहीं वहाँ पे, क्योंकि उन्होंने, उन व्यक्तियों ने जिन्होंने बनवाया था, उस महिला ने कहीं ना कहीं अपमान सहन करा होगा समाज के अंदर, और उसके बाद जो बनवाया फिर ऐसे थोड़ी ना कि वो घृणा करेगी फिर दूसरों से, तो सबके लिए बनाया था, तो लोग आकर ठहरते थे अलग अलग धर्मों के। वहीं पर एक दिन रामकृष्ण गोविंद राय नामक गरीब मुसलमान को पूजा और प्रार्थना करते हुए देखते हैं। वे समझ गए इस व्यक्ति ने इस्लाम के द्वारा भगवान को पा लिया है। उनको लगा कि भगवान को जो है ये इस्लाम का जो माध्यम है, तरीका है, उससे प्राप्त कर लिया इन्होंने। उन्होंने उस मुसलमान की प्रेरणा से कुरान पढ़ी उस समय। अब तुम सोच रहे हो भाई ये तो हिंदू धर्म के थे, इन्होंने ये क्या कर दिया, कुरान क्यों पढ़ रहे हैं। अभी तो देखते जाना, ये जो है ना एक रियलिटी आपको पता होनी चाहिए कि इनको जो है हमारा एट the end motive क्या होता है, सभी धर्मों का मोटिव क्या है, वो है कि हमको जो है मुक्ति मिल, मुक्ति मिलनी, एक सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होना, वही सारी चीज़ें होती है सभी धर्मों के अंदर। अब इन्होंने जो है वो तरीका, पहले वाला तरीका काम नहीं आ रहा था, तो दूसरे वाला भी देखा कि उनका कैसा है तरीका। अब वे मंदिर की सीमा से बाहर रहकर अल्लाह का नाम जपने लग गए। एक भिन्न यानी कि अलग विचारधारा के प्रति उनका यह समर्पण विस्मित करने वाला था कि यानी कि ये कैसे हो गया भाई, ये तो काली माँ का भगत था, अब ये जो है अल्लाह को कैसे पुकार रहा है। तो बड़ा ही लोगों को अजीब लग रहा था ये सारी चीज़ें। इस्लाम साधना के इस अनुभव की उन, उनके व्याख्याताओं ने इस प्रकार व्याख्या की कि भारत में ये दोनों संप्रदाय अद्वैत और निराकार ब्रह्म के आधार पर ही परिभाषित है। यानी कि दोनों की जो लॉजिकल जो बातें थी ना भगवान को लेके, वो सेम सी ही थी। इसी प्रकार एक अनुभव द्वारा रामकृष्ण का ईसाई धर्म के साथ भी साक्षात्कार हो गया। यानी कि अंग्रेजों वाला जो धर्म है, अंग्रेजों वाले जो धर्म है ईसाई, उसके साथ भी इनका एक टाइम पे साक्षात्कार होता है, उनसे भी मिलते हैं, वो धर्म से मिलते हैं। यानी कि सन 1874 में कलकत्ता में मल्लिक नामक एक हिंदू ने उन्हें बाइबल पढ़कर सुनाई। बाइबल में जो है इनकी जो है प्रसिद्ध किताब, जैसे हिंदुओं की जो है गीता है, वैसे जो है इनकी ईसाई धर्म के लोगों की बाइबल है, मुसलमानों की कुरान है। तो ऐसे जो है इन्होंने अपनी किताब पढ़कर सुनाई। यहाँ पहली बार रामकृष्ण को ईसा का परिचय प्राप्त हुआ कि ये ईसा जिसको ये पूजा कर रहे हैं आखिरकार ये कौन है। एक दिन उन्होंने दीवार पर टंगा हुआ मेरी और उसके पुत्र का चित्र देखा। चित्र को देखकर वे भावमुग्ध हो गए। उनको अजीब सा जो है भावना से मतलब ऐसे उसको देखते ही रह गए। उन्हें लगा कि वे दृश्य मूर्तियां उनके अंदर प्रवेश कर गई हैं और उन्हें समस्त बंधनों को तोड़ दिया है। कई दिनों तक वे ईसाई चिंतन और ईसा के प्रेम में ही मगन रहे, उसी में लीन हो गए वो। वे ईसा के साथ एकाकार हो गए, मतलब कह सकते हो भगवान से मिलने ही वाले थे वो। उसी समय से वे ईसा के देवताओं के में विश्वास करने लग गए कि ईसा में भी आखिरकार कुछ है, परंतु उनके लिए केवल ईसा ही भगवान के अवतार नहीं थे उनको, क्योंकि देखो हर जगह पे देख रहा वो, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। ईसा से पहले कृष्ण और बुद्ध भी अवतार हुए हैं। जैन तीर्थकर और सिख गुरुओं के प्रति भी उनके मन में श्रद्धा भाव था, यानी कि उन्होंने सभी धर्मों को अपना धर्म मान लिया था कि कोई मेरे से पराया नहीं है, सभी धर्म अपने ही हैं। तो ऐसा मानते हुए अपना जीवन यापन कर रहे थे। अब विभिन्न साधना मार्ग और पंथों की जानकारी प्राप्त करने के बाद उन्होंने ये बात तो समझ ली कि सभी धर्मों में ईश्वर एक ही है, जो भगवान मान रहे हैं जिसको हम, वो सभी धर्मों में एक ही हैं, केवल उनके प्राप्त करने के मार्ग अलग-अलग है। कोई कैसे प्राप्त करना चाह रहा है भगवान को, कोई कैसे प्राप्त करना चाह रहा है। वे अपने शिष्यों से कहते थे, मैंने हिंदू, मुसलमान, ईसाई सभी धर्मों का अनुशीलन किया है, यानी उनका जो है पालन किया है। मैंने देखा है कि उस एक भगवान की तरफ सबके कदम बढ़ रहे हैं, यद्यपि रास्ते अलग-अलग हैं। तो ऐसा जो है उन्होंने कहा। रामकृष्ण की दृढ़ भक्ति और सच्ची विरक्ति को देखकर लोग उनकी ओर आकृष्ट होने लग गए, यानी कि लोग जो है उनसे इंप्रेस होने लग गए, जो ज्ञान वो दे रहे थे उससे इंप्रेस होने लग गए। अनेक लोग उनके अनुयायी भी बन गए। अपने समय के प्रसिद्ध समाज सुधारक केशव चंद्र सेन उनसे बहुत अधिक प्रभावित हुए। यद्यपि केशव चंद्र रामकृष्ण के प्रेमोन्माद को पहले संदेह की दृष्टि से देखते थे, यानी कि जो उपदेश देते थे वो रामकृष्ण जो है, तो उनकी जो बातें थी केशव चंद्र पहले मानता था क्या फेंक रहा है ये, तो लेकिन बाद में वो उसी से इम्प्रेस हो गए और इसे रगणता मात्र मानते थे। किंतु भगवान के बारे में रामकृष्ण के प्रभावपूर्ण प्रभावशाली शब्दों को सुनकर और विचार बुद्धि की स्पष्टता को देखकर वे आश्चर्य में डूब गए कि नहीं, ये बंदा है, रियल में कुछ है ये। तो अब ये उसको भी ये लगने लग गया था। नरेंद्र, जो बाद में स्वामी विवेकानंद के नाम से विख्यात हुए, आपने इन्हीं का नाम सुना होगा ज़्यादातर जो पॉपुलर हुए थे, क्योंकि इन्होंने जो है विदेश में जाके अपने धर्म का डंका बजा दिया था। ये रामकृष्ण के ही शिष्य थे। इन्हें इन्हीं स्वामी विवेकानंद ने शिकागो की धर्म संसद में वेदांत और भारतीय संस्कृति की तार्किक व्याख्या कर पूर्वाग्रही यूरोप और अन्य धर्मावलंबियों के ज्ञान चक्षु खोल दिए। अब देखो, तुमको समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये क्या, कौन सी जो है धर्म संसद की बात हम कर रहे हैं, कहाँ पर उपदेश दिया। देखो हुआ क्या था, विदेश में शिकागो के अंदर जो है एक मीटिंग चल रही थी ऐसे ही धर्मों के बारे में कि ये धर्म बढ़िया है, ये वो ऐसा ऐसी वैसे चल रही थी, अपनी मीटिंग चल रही थी उनकी। और वहाँ पर जब स्वामी विवेकानंद ने अपना उपदेश देना शुरू करा, और उस समय भारत जो है अंग्रेजों की गुलामी में था, और सोचने वाली बात है ये कि अंग्रेज उस समय भारतीयों को कुछ समझते नहीं थे, लेकिन जब स्वामी विवेकानंद ने जो उपदेश दिया वहाँ के लोगों की आंखें फटी की फटी रह गई, भाई ये कैसे हो सकता है। और उसके बाद अपने धर्म को, हिंदू धर्म को भी वो लोग इज्जत देने लगे थे। तो इसी वजह से हम इनको जानते हैं ज़्यादातर, तो ज़्यादातर जिन्होंने भी जाना होगा इनके बारे में इसीलिए जानते हैं क्योंकि ये जो धर्म संसद हुआ था वहाँ पे शिकागो में, उसमें जो है अंग्रेजों की बोलती बंद हो गई थी। रामकृष्ण तन और मन दोनों से अत्यंत संवेदनशील थे। अधिक शीत ताप उन्हें सहन नहीं होता, यानी कि ना तो ज़्यादा गर्मी सहन होती थी ना ही ज़्यादा ठंडी। एक बार ठंड लगने पर, लगने से उनका गला सूज गया और घ-, वहाँ घाव बन गया। डॉक्टरों ने उन्हें बोलने से मना कर दिया, परंतु उन्होंने डॉक्टरों की बात नहीं मानी कि ये डॉक्टर वॉक्टर क्या कर लेंगे मेरा, और उपदेश देना जारी रखा। इससे उनकी तकलीफें और बढ़ गई। इतना होने पर भी उन्होंने उनके होठों पर सदैव मुस्कान रहती थी। ये बड़ा ही अजीब था कि दुख और कष्टों के साथ वो जीवन जी रहे हैं, इन सब के बाद भी उनका जी-, वो जो है दिल से खुश हैं कहीं ना कहीं। रामकृष्ण का स्वास्थ्य दिन प्रतिदिन बिगड़ता चला गया। दिसंबर 1885 में उन्हें स्वास्थ्य लाभ के लिए कलकत्ता के समीप कोसीपुर के उद्यान में ले जाया गया। अपने जीवन के शेष 8 महीने उन्होंने वहीं पर व्यतीत किए और उसके बाद वो इस दुनिया में नहीं रहे। तो ये थी कहानी, बड़ी ही अजीब सी कहानी लगी होगी, मतलब ये चल क्या रहा था कहानी के अंदर। इन the summary में बताऊं तो इन्होंने जो है राम, रामकृष्ण परमहंस ने पहले जो है अपना ऐसे नॉर्मली मतलब भगवान को फॉलो करते थे, भगवान के जो है एक्टिंग करते थे, वो पसंद थी उनको। लेकिन एक टाइम आया जब उनको माँ काली का मंदिर का जो है पुजारी बनाया गया और वहाँ पर जो है उन्होंने काफ़ी लंबा समय अपना बिताया और अखंड श्रद्धा थी माँ के प्रति। लेकिन उसके बाद में वो अलग-अलग धर्मों में जाके देखने लगे और उनको एक ही बात समझ आई कि सभी धर्म के जो तरीके हैं वो सभी के सभी जो है अलग-अलग तरीके अपना रहे हैं, लेकिन रास्ता एक ही है कुल मिला के। फाइनली जो मोटिव है, जो गोल उनको चाहिए वो एक ही है। अलग-अलग तरीके से भटकते भटकते पहुंच जाओ, लेकिन उनको सबको भगवान की प्राप्ति करनी है। और उनके जो है फिर उपदेश देते गए, वो लोग इंस्पायर होते गए और उन्हीं के जो है इंस्पिरेशन से बहुत सारे लोगों ने देश में जो है अपने धर्मों का प्रचार भी किया फिर बाद में, ठीक है। तो ऐसी ऐसी कुछ कहानी है इनकी। इन the summary भी मैंने बता दी और शुरुआत से हम चैप्टर पढ़ते आ रहे हैं, वो समझ में आ ही गया होगा, कोई मुश्किल कहानी नहीं है, आसान सी है, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।